नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel MS digitals tech news में। दोस्तों, यदि आपने ऐसे आपके फैमिली में किसी ने भी यदि मुख्यमंत्री Ladli Behna yojana के अंतर्गत फॉर्म फिल किया था तो उसका जो चयन सूची है, अंतिम चयन सूची, वो आ गई है। वो आप Kaise dekhenge, उसमें आपका नाम है या नहीं है, वो देखने का तरीका हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। दो तरीके हैं, दो तरीके से आप अपना नाम चेक कर सकते हैं, लिस्ट में आपका नाम है या नहीं है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अब इस वेबसाइट पर आने के लिए आपको क्या करना है, तो इसके लिए आपको गूगल ओपन कर लेना है। किसी भी ब्राउज़र पर, मोबाइल पर भी आप कर सकते हैं। मोबाइल पर आपको गूगल ओपन करना है और गूगल पर आपको सर्च करना है सीएम लाडली। देखिए, सीएम Ladli Behna yojana लिखकर आपको सर्च कर लेना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे, यहाँ पर आपको सबसे पहली वेबसाइट दिखाई देगी, मुख्यमंत्री Ladli Behna yojana. इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, ये देखिए आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे और यहाँ से आपको ये जो अंतिम सूची है इसे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये लॉगिन का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप मोबाइल नंबर सत्यापित करके अपना जो अंतिम सूची है वो देख सकते हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर सत्यापित करने के लिए आपको यहाँ पर दो ऑप्शन है, पहला मोबाइल नंबर डालना है आपको और दूसरा कैप्चा कोड डालना है। तो सबसे पहले मोबाइल नंबर फिल कर लेना है आपको। चलिए मोबाइल नंबर फिल कर लेते हैं एक। जब आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेंगे, ये मोबाइल नंबर वही नंबर होना चाहिए जिससे आपने आवेदन किया है। आवेदन करते समय आपने जो मोबाइल नंबर दिया वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद ये जो कैप्चा कोड आपको यहाँ दिखाई देगा वही कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिल कर देना है। जब आप कैप्चा कोड यहाँ पर फिल कर लेंगे उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको ओटीपी प्राप्त करें ये ऑप्शन दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर भेजा गया है, ये दिखाई देगा आपको। यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है। अब आपको जो ओटीपी प्राप्त हुआ है वो ओटीपी यहाँ पर आपको फिल करना है। यदि मान लीजिए आपको ओटीपी नहीं आ पाता, थोड़ी देर वेट कीजिए, नहीं आता है तो आपको यहाँ पर पुनः ओटीपी भेजें, इस पर फिर से क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे फिर से दोबारा आपके पास ओटीपी आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है और वो ओटीपी यहाँ पर फिल करना है। फिल करने के बाद आपको ओटीपी सत्यापित करें और आगे बढ़ें, इस पर क्लिक कर देना है। चलिए फिर करके दिखाते हैं आपको। जैसे ही आप यहाँ पर ओटीपी फिल करेंगे आपको ओटीपी सत्यापित करें और आगे बढ़ें ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये देखिए अब आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपके सामने ये दो ऑप्शंस आ रहे हैं, पहला है क्षेत्रवार और दूसरा व्यक्ति विशेष बार। तो इन दोनों का मतलब क्या है, क्षेत्रवार का मतलब होता है यदि आप अपने क्षेत्र की लिस्ट देखना चाहते हैं तो उसके लिए क्षेत्रवार दिया गया आपको। यदि आप खुद का नाम देखना चाहते हैं बगैर लिस्ट के, बिना लिस्ट में आपको लिस्ट में आपको पूरे लोगों का नाम नहीं देखना, खुद का देखना है, उसके लिए आपको इस पर टिक करना है। जैसे ही आप इस पर टिक करेंगे देखिए आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। पहले हम आपको पहला वाला दिखाते हैं क्षेत्रवार। तो क्षेत्रवार के लिए आपको यहाँ पर क्षेत्रवार पर टिक करना है और यहाँ पर आपको देखिए अब जिला, तो यहाँ पर जिला जो भी है आपका वो जिला आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे हम ये जिला सिलेक्ट कर लेते हैं।
इसके बाद स्थानीय निकाय, यदि आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं गांव में, तो आपको यहाँ पर जनपद पंचायत सेलेक्ट करना है, आपकी जो भी जनपद पंचायत है। यदि आप नगर परिषद में रहते हैं तो नगर परिषद सेलेक्ट कर लेना है। यदि आप नगर निगम में रहते हैं तो नगर निगम सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद पंचायत और जोन, तो यहाँ पर आप यदि नगर निगम में हैं तो आपको जोन सेलेक्ट करना होगा। यदि आप यहाँ पर नगर परिषद सेलेक्ट करते हैं तो वार्ड सेलेक्ट करना होगा। और यदि आप यहाँ पर नगर, यहाँ पर आप यदि नगर जनपद पंचायत सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर अपनी पंचायत सेलेक्ट करनी होगी। तो इस तरह से हम यहाँ पर हमने नगर निगम लिया हुआ है, यहाँ पर हमने नगर निगम सेलेक्ट किया इसलिए जोन आ रहा है, तो हम यहाँ पर जोन सेलेक्ट कर लेंगे। अब जोन के बाद यहाँ पर आपको वार्ड, तो यहाँ पर आपको यदि आपने पंचायत सेलेक्ट की तो आपको ग्राम सेलेक्ट करना है, और यदि हमने यहाँ पर जोन किया है इसलिए हम यहाँ पर वार्ड सेलेक्ट कर रहे हैं, तो हम यहाँ पर कोई भी एक वार्ड ले लेंगे। अब ये वार्ड हमने सेलेक्ट कर लिया। अब इसके बाद देखिए आपको यहाँ पर अनंतिम सूची देखें, ये एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको अंतिम सूची जो है जिनका नाम लिस्ट में आ गया है वो सूची यदि आपको लिस्ट देखना है उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए ये लिस्ट ओपन हो जाएगी। हम थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके भी आपको लिस्ट दिखाते हैं। यहाँ पर ये देखिए ये लिस्ट में आपको क्रमांक संख्या, आवेदन क्रमांक, उसके बाद आवेदिका का नाम और उसके बाद मुखिया का नाम, जो समग्र आईडी में उनके मुखिया हैं वो मुखिया का नाम दिखाई देगा। यहाँ जो मुखिया से इनका जो संबंध है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद एज दिखाई देगी। यहाँ पर आपकी कैटेगरी, किस कैटेगरी में आप आते हैं, वैवाहिक स्थिति यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद पंजीयन की दिनांक, तो यहाँ पर यदि इस लिस्ट में आपका नाम है इसका मतलब आपको 10 जून से पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा। 1000 की जो राशि आपको मिलने वाली है वो 10 जून से यहाँ से जिन लोगों के इस लिस्ट में नाम है उनको मिलने लगेगी। यदि इस लिस्ट में आपका नाम नहीं है तो आपको क्या करना है, चलिए वो भी बताएंगे आगे। अभी ये तो हो गया पहला तरीका। अब यहाँ पर देखिए आपको दूसरा दिखाई देता है व्यक्ति विशेष बार, तो इस पर भी हम आपको बताते हैं कैसे चेक करेंगे आप। यदि मान लीजिए इस लिस्ट से आप की जगह आप अपनी समग्र आईडी या अपने एप्लीकेशन नंबर से चेक करना चाहते हैं तो उसके लिए ये ऑप्शन है, आप व्यक्ति विशेष बार में जाएंगे और यहाँ से आप अपना समग्र आईडी या फिर आप अपना जो लाडली बहना का जो आवेदन क्रमांक है वो डालकर अपना लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं। मान लीजिए आपका समग्र आईडी, चलिए हम एक समग्र आईडी डाल के भी आपको दिखाते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पर ये समग्र आईडी लिख लिया। अब समग्र आईडी लिखने के बाद देखिए अंतिम सूची देखें, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यदि लिस्ट में आपका नाम है, यदि आप एलिजिबल हैं, आपको पैसा मिलने वाला है, तो आपका यहाँ पर नाम आपको दिखाई देगा। यदि आपका नाम लिस्ट में नहीं है तो आप यहाँ पर जैसे ही आप आपकी आईडी डालेंगे आपका नाम यहाँ पर नहीं आएगा। इसलिए यदि आप एलिजिबल हैं तभी आपका नाम यहाँ शो होगा, नहीं है तो नहीं होगा। इस तरह से आप घर बैठे आपका लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं कि आपका इस लिस्ट में नाम आया है या नहीं आया है। अब यदि आपका लिस्ट में नाम नहीं है तो आप आपत्ति कैसे दर्ज करेंगे, तो उसके लिए ये देखिए आपको वेबसाइट पे आपत्ति दर्ज करें ये ऑप्शन दिखाई देता है, ये आ गया है अब ऑप्शन, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए आप इस पेज पर आ जाएंगे, यहाँ पर आपत्ति दर्ज करें ये ऑप्शन दिखाई देगा।
यहाँ पर आपको आपत्तिकर्ता का पंजीयन करना होगा। पंजीयन करने के पहले आपको ये दिशा निर्देश पढ़ लेना है। यहाँ पर आपको बताया गया पहले नंबर पर कि आपत्ति दर्ज करने के पूर्व आपत्ति संबंधित दस्तावेज तैयार रखना है और उनका पीडीएफ बना लेना है। आपको पीडीएफ पाँच एमबी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, फाइव एमबी से कम का होना चाहिए, ये बताया गया। दूसरा, आपत्ति दर्ज करने के लिए आपको यहाँ पर जो जो सिस्टम में मोबाइल नंबर यहाँ पर बताया गया है, ये मोबाइल नंबर आपको दर्ज करना है और सत्यापित करना है ओटीपी के द्वारा, ये बताया गया। तीसरे में आपको बताया गया है एक मोबाइल नंबर से आप पांच आपत्तियां दर्ज कर सकते हैं, मतलब एक मोबाइल नंबर पर आप पांच लोगों के लिए आपत्ति यहाँ पर दर्ज कर पाएंगे। यदि आप दर्ज करना चाहते हैं तो एक से अधिक सिर्फ पाँच लोगों के लिए। चौथे नंबर पर यहाँ पे बताया गया है कि सम, जो समिति द्वारा आपत्ति का निराकरण किया जाएगा उसे पोर्टल पर यहाँ पर बताया जाएगा आपको। तो पोर्टल पर आप अपना मोबाइल नंबर से लॉगिन करके आपत्ति की स्थिति देख पाएंगे। पांचवा, यहाँ पर केवल आवेदिका की पात्रता संबंधी आपत्ति ही दर्ज की जाएगी। मतलब यहाँ पर यदि आप संतुष्ट नहीं हैं, आपने अप्लाई किया हुआ है और आपका नाम नहीं आया है तो आप आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। आपत्ति दर्ज करने के पहले आपको यहाँ पर ये जो मुख्य पृष्ठ पे हम ले जाते हैं, आपको दिखाते हैं। जब नीचे की तरफ आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको ये देखिए पात्रता बताई गई है। तो ये पात्रता यहाँ पर जो बताई गई है, इस पात्रता को आपको देख लेना है। यदि आप यहाँ पर पात्र होते हैं तभी आप यहाँ पर ये जो चीज़ें हैं ये आप यहाँ पर देख लें। यदि आप इनमें से आपके पास है, यदि अपात्रता, दूसरा आपको अपात्रता भी देखनी होगी। यदि ये जो अपात्रता में यदि आप आ रहे हैं तो आपको आपत्ति नहीं लगाना, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा। पहले पात्रता और अपात्रता दोनों आपको समझ लेना है, उसके बाद ही आपत्ति दर्ज करना है। चलिए अब आपत्ति दर्ज करने वाले पेज पर चलते हैं। अब आपत्ति दर्ज करने के लिए आपको पहले पंजीयन करना होगा। तो पंजीयन करने के लिए आपको यहाँ पर आपत्तिकर्ता का नाम, आपका जो नाम है वो आधार के अनुसार वो नाम आपको फिल करना है जो आपने आवेदन करते समय दिया होगा। उसके बाद मोबाइल नंबर, यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर फिल करना है और ये जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है इसे यहाँ पर फिल करके यहाँ पर एक घोषणा दी गई है, सौ घोषणा, इस सौ घोषणा पर यहाँ पर चेक बॉक्स पर टिक करना है आपको और ओटीपी के लिए प्राप्त करें इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओटीपी प्राप्त करें पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पर जो नंबर आपने यहाँ दिया है इस पर एक ओटीपी आ जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है। फिल करने के बाद ये जो बटन है ओटीपी सत्यापित करें, ये आपका यहाँ पर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, ओटीपी सत्यापित कर लेना है। उसके बाद आपत्ति दर्ज करें, ये बटन भी आपके सामने इनेबल्ड हो जाएगा। आपको यहाँ पर आपत्ति करें इस पर क्लिक करके आगे जो फॉर्म खुलेगा उस फॉर्म को सबमिट करना है, पूरा फिल करना है डिटेल। उसमें ये जो पाँच एम बी से कम का जो दस्तावेज है पीडीएफ में बनाकर आपको अपलोड करना होगा और आपत्ति को आपको सबमिट करना होगा, तभी आप आपत्ति लगा पाएंगे। इसे आपको विशेष ध्यान से पढ़ना है, समझना है, उसके बाद आपत्ति दर्ज करना है। तो उम्मीद है आपत्ति कैसे दर्ज करना है ये भी आपको समझ में आ गया होगा। उम्मीद है ये जो वीडियो हमने आपके लिए बनाया है ये आपको पूरी तरीके से समझ में आया होगा। साथ ही आपको लिस्ट में कैसे नाम देखना है ये भी समझ में आ गया होगा। तो वीडियो और जानकारी यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। यदि हो सका तो हम आपके लिए एक वीडियो और बनाएंगे कि इस तरह से आपको आपत्ति दर्ज करना है। एक कंप्लीट वीडियो भी हम आपके लिए लेकर आएंगे जिसमें हम आपको सारा तरीका बताएंगे कैसे आपको आपत्ति दर्ज करना है। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छी सी नई जानकारी के साथ।